नमस्कार साथियों, आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण MCQ प्रश्नों को, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन समयवार हैं तो आपको पढ़ने में और समझने में भी दिक्कत नहीं होगी। तो स्टार्ट करते हैं इन महत्वपूर्ण MCQ प्रश्नों को। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। मुझे आशा है कि आपको इस वीडियो देखने के बाद बहुत सारे प्राचीन भारत से संबंधित जो क्वेश्चंस हैं वो क्लियर होंगे और जो भी कन्फ्यूजन से वो दूर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं हो उसे कहा जाता है। तो जो समय का समय है उसका रिटन स्टेटमेंट हमारे पास उपलब्ध नहीं है, हमारे इतिहास में नहीं है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है प्रागैतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक पीरियड। तो ऑप्शन ए जो है वह बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? तो डोमेस्टिकेटेड एनिमल कौन था? फर्स्ट डोमेस्टिकेटेड एनिमल तो वह था कुत्ता, डॉग। ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, आधुनिक होमो सेपियंस मानव का उद्भव किस काल में हुआ था? मॉडर्न होमो सेपियंस ह्यूमंस का जो उद्भव है, ओरिजिन है, वह कब हुआ था? तो वो हुआ था उच्च पुरापाषाण काल में, अपर
Upper Paleolithic.
पैराइलोथिक पीरियड में। नेक्स्ट है, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया था? तो वे किया था नवपाषाण काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु को प्रयोग किया था? ह्यूमंस यूजिंग मेटल, तो वह था तांबा, कॉपर। तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत किन संस्कृतियों को रखा गया, रखा जाता है? तो यहाँ पर इसको रखा जाता है पाषाण, यानी कि स्टोन को। तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल कौन थी? First crop used by human, तो वह था गेहूं। तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक, प्रोड्यूसर एवं उपभोक्ता, कंज्यूमर कब बना था? यानी कि मानव ने सबसे पहले खाद्य पदार्थों को कब उगाया था? तो ये उगाया था नवपाषाण काल में। ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इतिहास को अलग-अलग समय क्रमों में विभाजित किया गया है। पुरापाषाण काल, नवपाषाण काल, ताम्रपाषाण काल, मध्य पाषाण काल, इस तरीके से अलग-अलग समयों में इसे विभाजित किया गया है और इसके आधार पर इतिहास को पढ़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे, कौन पुरातत्वविद हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित हैं? तो ये हैं, यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता जो मिली है सबसे प्राचीन सभ्यता, तो उसको किसने वहाँ पर उत्खनन किया था? तो उनका नाम है दयाराम साहनी। तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वह किस काल से संबंधित है? तो यह है आद्य ऐतिहासिक काल से। तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा के स्थलों में कांस्य नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई थी? डांसिंग गर्ल ब्रॉन्ज स्टैचू, तो ये कहाँ से प्राप्त हुआ था? तो ये प्राप्त हुआ था मोहनजोदड़ो से। तो ऑप्शन जो डी है वह सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, कौन सा कथन असत्य है यानी कि गलत है? तो यहाँ पर आप कथन देख सकते हैं कि कालीबंगा से जुते खेत का साक्ष्य मिलता है, यानी कि जुते खेतों का साक्ष्य मिलता है कालीबंगा से। सिंधु घाटी की लिपि की सूचना मोहरों से प्राप्त होती है। सुरकोटड़ा से घोड़े के अवशेष प्राप्त होते हैं। तो ये जो तीन ऑप्शन है बिल्कुल सही हैं, जबकि एक असत्य ऑप्शन इसमें ऑप्शन डी है कि सिंधु घाटी सभ्यता से गाय अंकित मोहरें सबसे कम संख्या में प्राप्त हुई है, कि गलत है क्योंकि वहाँ पर सबसे अधिक संख्या में ये मोहरें प्राप्त हुई थी, गाय से अंकित मोहरें। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध पशुपति की मोहर कहाँ से प्राप्त हुई थी? पशुपति सील कहाँ से मिली थी? तो ये मिली थी मोहनजोदड़ो से। तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला? गोदीवाड़ा एविडेंस कहाँ से मिला? तो ये मिला लोथल से। तो ऑप्शन जो डी है वह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में विशाल अन्नागार कहाँ से प्राप्त हुआ? तो जहाँ पर अन्न भंडार यानी कि जो अनाज होता है, जो ग्रेन्स होते हैं, उनको रखा जाता है, तो बहुत बड़ा अन्नागार सिंधु घाटी सभ्यता में कहाँ से प्राप्त हुआ? तो ये भी प्राप्त हुआ मोहनजोदड़ो से। तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, कौन सा जोड़ा जो है यहाँ पर असत्य है यानी कि गलत है? तो आप यहाँ पर नगर देख सकते हैं और सागर तट देख सकते हैं, यानी कि जो नगर हैं वह किस सागर के तट पर बसे हुए हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हड़प्पा सिंधु नदी के तट पर दिखाया गया है जो कि गलत है। उसके अलावा मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर है, कालीबंगा जो है घग्गर नदी के तट पर है, आलमगिरीपुर जो है हिंडन नदी के तट पर है। तो ये तीन सही है, जबकि जो ऑप्शन ए है वह बिल्कुल गलत है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वो उसकी जो समय अवधि है वह कौन सी बताई जाती है? तो जो ऑप्शन ए है 2500 से 1800 ईसा पूर्व यह मानी जाती है, 2500 से 1800 ईसा पूर्व। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन जो बी है 2500 से 1750 ईसा पूर्व यह माना जाता है। सॉरी मैंने ऑप्शन ए बोला था, तो ऑप्शन जो बी है वह सही है, 2500 से 1750 ईसा पूर्व। अगला प्रश्न है, भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है। तो भारत में मूर्ति पूजा जो है वह गुप्त काल से होती है, गुप्ता एम्पायर से होती है। तो ऑप्शन जो डी है वह सही है। ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक जो आर्य थे वे प्रकृति की पूजा करते थे। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ पर बसे थे? तो आर्य जो है सबसे पहले बसे थे सप्त सैंधव प्रदेश में। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, आर्यों का मूल निवास स्थान कहाँ था? तो आर्यों का मूल निवास स्थान था एशिया माइनर। ऑप्शन जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, गायत्री मंत्र संबंधित है। गायत्री मंत्र जो है किस वेद से लिया गया है? तो यह ऋग्वेद से लिया गया है। तो ऑप्शन जो ए है वह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते उक्ति कहाँ से ली गई है? तो सत्यमेव जयते जो लिया गया है वो लिया गया है मुंडकोपनिषद से। तो ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद का नवा मंडल किस एक को ही समर्पित सूक्तों का संग्रह है? तो यह है सोम को समर्पित है ऋग्वेद का नवा मंडल। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से प्राचीनतम वेद जो ओल्डेस्ट वेद है वह कौन सा है? तो आप सब जानते हैं ये है ऋग्वेद। तो ऑप्शन ए जो है वह सही है। अगला प्रश्न है, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला? तो उत्तर वैदिक काल में जो है इंद्र का स्थान मिला था प्रजापति को। तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, कौन सा कथन असत्य है? तो देखते हैं यहाँ पर कथनों को। उत्तर वैदिक काल तक समाज स्पष्ट रूप से चार वर्णों में विभाजित हो गया था, तो ये सही है। अगला है, उत्तर वैदिक काल में गोत्र प्रथा का प्रचलन शुरू हो गया था, ये भी बिल्कुल सही है। और यहाँ पर ऑप्शन डी है, भारत में लोहे के प्रयोग का पहला साक्ष्य उत्तर प्रदेश के अतरंजी खेड़ा में मिला था, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ से आपको तीन इन्फॉर्मेशन जो है बिल्कुल सही मिल जाती हैं। तो इस प्रकार के प्रश्नों को इसलिए रखा गया है। अब यहाँ पर असत्य कथन कौन सा है? तो वो है ऑप्शन सी, यानी कि उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश की अनुमति थी, जबकि ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। तो ऑप्शन जो सी है यहाँ पर सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, असत्य कथन को चुनिए। यहाँ पर जो गलत है, नदियों के प्राचीन नाम और आधुनिक नामों से आपको मिलान करना है, तो इनमें से गलत कौन सा है? तो यहाँ पर हम देखते हैं वितस्ता झेलम नदी को ही कहते हैं, पुरुषणी रावी नदी को ही कहा जाता था, और विपाशा जो है व्यास नदी को ही कहा जाता था, लेकिन शतुद्री जो है स्वात नदी को नहीं कहते थे। तो ऑप्शन जो सी है वह सही है यहाँ पर। अगला प्रश्न है, किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई थी? तो यजुर्वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई थी। तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सही सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पर आपको देखना है, महाजनपद आपने देख सुना होगा और उनकी राजधानियों को यहाँ पर आपको सुमेलित करना है, कौन सी सही नहीं है। तो कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ बिल्कुल सही है, मगध की राजधानी गिरिव्रज सही है, मल की राजधानी जो है कुशावती सही है, लेकिन चेदी की राजधानी पोटली वह सही नहीं है। तो ऑप्शन जो बी है यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाता है। अगला है, पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक कौन था? तो पाटलिपुत्र जो नगर था उसका संस्थापक था उदयन, जिसको कि उदय भद्र भी कहा जाता था। तो यह अजातशत्रु का पुत्र था। तो यहाँ पर ऑप्शन जो सी है वह सही हो जाता है। ये हर्यक वंश से संबंधित है, जो कि 461 ईसा पूर्व में इसने शासन किया था। अगला है, किस शासक की उपाधि कुणिक की थी? तो अजातशत्रु को जो है कुणिक की उपाधि प्राप्त थी, तो ऑप्शन ए जो है सही है। अगला है, सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? तो सिकंदर के समय जो कि घनानंद जिसको कहा जाता है, धनानंद भी कहा जाता है, तो उसका शासक था, जो कि मगध के नंद वंश का अंतिम संस्थापक जो था वंशज था। तो ऑप्शन जो बी है यहाँ पर सही हो जाता है। अगला है, कालाशोक की राजधानी कहाँ थी? तो कालाशोक की राजधानी जो थी वह थी पाटलिपुत्र। तो ऑप्शन जो सी है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सर्वक्षत्रादक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला किसे कहा जाता था? तो ये कहा गया था महापद्मनंद को, जिसका कि समयकाल है 343 से 321 ईसा पूर्व। यह मगध के नंद वंश का शासक था, ठीक है, और इसका दूसरा नाम उग्रसेन भी था। तो ये है महापद्मनंद। तो ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर कहाँ का शासक था? तो सिकंदर शासक था मकदूनिया का। तो ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, सिकंदर जिसको कि अलेक्जेंडर भी कहा जाता है और पोरस के बीच प्रसिद्ध झेलम का युद्ध जो हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहा जाता है, तो वह कब हुआ था? तो ये हुआ था 326 ईसा पूर्व। तो ऑप्शन जो सी है वह सही है। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के 24वें तीर्थकर कौन थे? तो जैन धर्म के 24वें तीर्थकर थे महावीर। तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, महावीर ने जैन धर्म में पूर्व से प्रतिपादित चार महाव्रतों में से कौन सा एक पांचवा व्रत जोड़ा था? तो इन्होंने जोड़ा था ब्रह्मचर्य। तो ऑप्शन जो सी है वह सही है। अगला है, जैन धर्म में त्रिरत्न का नाम है। तो यहाँ पर जो त्रिरत्न है वे कौन-कौन से हैं? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। तो ऑप्शन जो डी है वहाँ पर सही हो जाता है। जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। अगला प्रश्न है, महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? तो महावीर ने प्राकृत भाषा में उपदेश दिया था, तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म हुआ था वैशाली में, तो ऑप्शन ए जो है वह सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो प्रथम जैन संगीति जो है वह पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी, तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर हमको देखना है कि असत्य कथन कौन सा है। तो यहाँ पर जो है जैन धर्म के सप्तभंगी ज्ञान को स्व-, स्याद्वाद कहा जाता था, ये सही कथन है। महावीर स्वामी की मृत्यु पावापुरी में हुई थी, तो ये भी सही कथन है। जैन धर्म आत्मा को मान्यता देते थे, ये भी सही कथन है। तो यहाँ पर जो उपरोक्त सभी हैं वो बिल्कुल सही हैं, तो ऑप्शन जो डी है वह सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही हो जाता है। महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किस भाषा का प्रयोग किया था? तो इन्होंने पाली भाषा का प्रयोग किया था। उस था, उस समय जो जनसाधारण की भाषा थी वह पाली थी, तो इन्होंने अपने आसान शब्दों में लोगों तक अपने उपदेश को पहुंचाया था पाली भाषा में, तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न का क्या नाम है? तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं बुद्ध, संघ, धम्म, तो ऑप्शन जो डी है सही हो जाता है, ये सभी। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान तथा महायान में बंट गया था? तो ये कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों में बंट गया था, ऑप्शन जो सी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन, तो ऑप्शन जो सी है बिल्कुल सही है। इसके अलावा महापरिनिर्वाण, महाभिनिष्क्रमण, ये भी इनके ही उपदेश हैं। अगला है, बौद्ध संगीतियों में कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर बौद्ध संगीतियाँ हुई थी समय समय पर, तो यहाँ पर कौन सही नहीं है, सुमेलित नहीं है? तो प्रथम अजातशत्रु के द्वारा, द्वितीय कालाशोक के द्वारा, तृतीय अशोक के द्वारा, लेकिन चतुर्थ जो है हर्षवर्धन के द्वारा नहीं थी, तो ऑप्शन जो डी है बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आपके तीन प्रश्न और बन जाते हैं कि बौद्ध संगीतियाँ जो हुई थी समय अलग अलग समय कालों में, तो पहली जो है वो अजातशत्रु ने की थी, द्वितीय जो है कालाशोक ने की थी और तृतीय जो है इसके समय काल में हुई थी अशोक के। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, बुद्ध के सर्वप्रिय शिष्य का क्या नाम था? तो उसका नाम था आनंद, तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? तो वह था विष्णुगुप्त, तो ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है, जिसको कि चाणक्य भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? तो इन्होंने बिताया था श्रवण बेलगोला में, तो ऑप्शन जो बी है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज किसका राजदूत था? तो मेगस्थनीज सेल्यूकस का राजदूत था, तो ऑप्शन जो सी है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी बन गया था? तो हम सब जानते हैं चंद्रगुप्त मौर्य जो है अंतिम दिनों में जैन धर्म का अनुयायी बन गया था, तो ऑप्शन जो डी है वह सही है। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर हम देखते हैं कौन सा कथन सत्य है। चाणक्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त या कौटिल्य था, ये बिल्कुल सही है। चंद्रगुप्त ने नंद शासक धननंद को हराकर मौर्य साम्राज्य को स्थापित किया था, ये भी बिल्कुल सही है। चंद्रगुप्त ने सुदर्शन झील यानी कि जो सौराष्ट्र में स्थित है इसका निर्माण करवाया था, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन डी है बिल्कुल सही हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र किसकी रचना है? तो अर्थशास्त्र लिखा गया था कौटिल्य के द्वारा, तो ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था? तो अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व को कलिंग पर आक्रमण किया था। इसके बाद जो है अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी बन गया था। इसने यहाँ पर ये सब जो युद्ध हैं उनको त्याग कर दिया था। अगला प्रश्न है, इंडिका किसकी रचना है? तो इंडिका लिखी गई थी मेगस्थनीज के द्वारा, तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? तो बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्रों को, जो पुत्र और पुत्री हैं महेंद्र और संघमित्रा, इस इनको जो है अशोक ने श्रीलंका भेजा था। तो ऑप्शन जो डी है वह बिल्कुल सही है, ए एंड बी दोनों के दोनों। अगला है, अशोक के शिलालेखों की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो अशोक के जो शिलालेख हैं उनकी खोज जो है सबसे पहले पाद्रेटी फैंथिलर ने की थी, तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो इनको पढ़ा था जेम्स प्रिसेम्प ने, तो ऑप्शन जो ए है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, सांची का स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो जो सांची का स्तूप था इसका निर्माण करवाया था अशोक ने, तो ऑप्शन जो बी है सही है। अगला प्रश्न है, अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए थे? तो अशोक के जो अभिलेख थे वे अलग-अलग लिपियों में लिखे गए थे, ब्राह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक एवं अरामेइक सब में लिखे गए थे, तो ऑप्शन जो डी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य की सैंड्रोकोट्स के रूप में पहचान किसने की थी? तो ये की थी विलियम जोन्स ने, तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है? तो जो उसकी तेरहवीं जो शिलालेख उसको मिला था जो यहाँ पर मिला था, तो उसमें कलिंग विजय का वर्णन मिलता है। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो संस्था, गूढ़ पुरुष, संचार, ये सब के सब कहा जाता था गुप्तचरों को। तो ऑप्शन जो डी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय समाज कितने भागों में विभक्त था? तो ये था सात भागों में विभक्त। तो ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य के महल के अवशेष कहाँ से मिले? तो ये मिले हैं कुम्रहार पटना से। तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, अशोक के धम्म की परिभाषा कहाँ से ली गई है? तो ये ली गई है राहुलोवाद सुत्त से। ऑप्शन जो सी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, मौर्य काल में प्रचलित विष्ठि था, ये विष्ठि क्या था? तो ये था एक निशुल्क श्रम था। तो ऑप्शन जो डी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए थे? तो भारत में सबसे पहले जो सोने के सिक्के चलाए गए थे वो इंडो ग्रीकों के द्वारा चलाए गए थे। तो ऑप्शन जो बी है और सही है। अगला प्रश्न है, शीशे के सिक्के किस वंश के शासकों ने चलाए थे? तो ये चलाए थे सातवाहन शासकों ने शीशे के सिक्के। तो ऑप्शन जो सी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, ब्राह्मणों को सर्वप्रथम भूमि अनुदान देने की प्रथा किनके समय से प्रारंभ की गई थी? तो सातवाहनों के समय से ही यह प्रथा प्रारंभ की गई थी कि ब्राह्मणों को सबसे पहले भूमि अनुदान दी जानी चाहिए। अगला है, रुद्रदामन कौन था? तो ये रुद्रदामन एक शक शासक था। तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, कनिष्क का राजवैद्य कौन था? तो कनिष्क का राजवैद्य था चरक। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला है, कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? तो ये महायान शाखा का अनुयायी था। तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? तो कनिष्क की राजधानी थी पुरुषपुर। ऑप्शन डी जो है वह सही हो जाती है। अगला प्रश्न है, जूनागढ़ से प्राप्त संस्कृत का पहला अभिलेख किस शासक का है? तो जूनागढ़ से प्राप्त जो अभिलेख है संस्कृत का पहला अभिलेख वो है रुद्रदामन का। ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 80 है, किस स्थान पर रोम बस्ती मिली है? तो ये मिली है अरिकमेडु में। तो ऑप्शन जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, बुद्ध चरित की रचना किसने की थी? तो बुद्ध चरित की रचना की थी अश्वघोष ने। तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, किस शासक ने गुप्त संवत प्रारंभ किया था? तो ये चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का नेपोलियन किस गुप्त शासक को कहा गया है?
तो ये कहा गया है समुद्रगुप्त को। ऑप्शन जो डी है बिल्कुल सही है, भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त। अगला प्रश्न है, चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में आया था? ये प्रश्न कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो ये आया था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में, तो ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, मौर्यों द्वारा निर्मित सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किसने कराया था? तो अगर आप वीडियो को ध्यान से देख रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्कंदगुप्त और कुमारगुप्त के द्वारा इस झील का जीर्णोद्धार कराया गया था। और आपके लिए एक प्रश्न है जो कि आपने कमेंट में लिखना है कि सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया था, कि जो कि मैंने पहले डिस्कस कर लिया है इसी वीडियो में। अगर आप ध्यान से देख रहे हैं तो आप इसका आंसर जरूर जानते हैं। अगला प्रश्न है, भारत पर हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो ये हुआ था स्कंदगुप्त के शासनकाल में, तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरत्न किस गुप्त शासक से संबंधित थे? तो ये थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से संबंधित, तो ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो इसकी स्थापना की थी कुमारगुप्त ने, तो ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो इनको कहा जाता था दीनार, तो ऑप्शन जो ए है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? यहाँ पर अब रचना और रचनाकारों का नाम लिखा गया है, तो किस रचना को किस रचनाकार के द्वारा नहीं लिखा गया है? तो इससे आपके तीन प्रश्न फिर से क्लियर हो जाते हैं। तो पहले तो मैं आंसर बता देता हूँ। तो स्वप्रवासवदतम दंडी के द्वारा नहीं लिखा गया है। इसके अलावा मुद्रा राक्षस विशाख दत्त के द्वारा, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास के द्वारा, शूद्रक मृच्छकटिकम के द्वारा लिखा गई है। तो ऑप्शन जो डी है यहाँ पर सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, बाणभट्ट किसके दरबारी थे? तो बाणभट्ट जो है हर्षवर्धन के दरबारी थे, तो ऑप्शन जो सी है वह सही है। अगला प्रश्न है, हर्षवर्धन की राजधानी का क्या नाम था? तो ये था कन्नौज, ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, चीनी यात्री वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चीनी यात्री वेनसोंग हर्षवर्धन के कार्यकाल में भारत आया था, ऑप्शन ए सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, कन्नौज के लिए हुए त्रिपक्षीय संघर्ष में अंतिम विजय किसकी हुई थी? तो ये प्रतिहारों की हुई थी, तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वत को कटवा करके प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ये करवाया था कृष्ण प्रथम ने, तो ऑप्शन जो सी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, वातापी किसकी राजधानी थी? तो वातापी चालुक्यों की राजधानी थी, तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो डी है वह बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थानीय स्वशासन किसके प्रशासन की मुख्य विशेषता थी? तो यह थी चोलों की मुख्य विशेषता, तो ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं, उनमें से एक ये प्रश्न भी है कि बृहदेश्वर निर्माण जो है, मंदिर का निर्माण है, वह किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था राजराज प्रथम के द्वारा, तो ऑप्शन जो सी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ था? तो ये राष्ट्रकूटों के शासनकाल में हुआ था, तो ऑप्शन जो डी है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने, तो ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कश्मीर में मार्तंडीय सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया, करवाया था ललितादित्य मुक्तापीड ने, तो ऑप्शन जो सी है बिल्कुल सही है। दोस्तों इस प्रकार के प्रश्न बहुत सारे अभी और भी हो सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इस प्रकार के और वीडियोस जिसको कि हम बहुत ही कम समय में आपको अधिक से अधिक प्रश्नों को आपको बताएं, तो आप ज़रूर कमेंट में लिखें, हम इस प्रकार की अन्य वीडियोज़ आपको देंगे। और इसके अलावा आधुनिक इतिहास से संबंधित और मध्यकालीन इतिहास से संबंधित MCQ प्रश्नों को आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो दोस्तों अपना प्यार बनाए रखें, वीडियोस को देखते रहें और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी ज़रूर कर दें। वीडियोस को अपने दोस्तों को साथ के साथ शेयर करना भी अति आवश्यक है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।